नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से हाजिर हैं बिल्कुल एक लेटेस्ट वीडियो के साथ दोस्तों आज का अपना वीडियो जुड़ा हुआ है जो सीटेक्ट का एक्जाम हुआ था सक्टमबर 2016 में उसका पेपर नंबर वन पे आर्टी का जो पेपर होता है आज हम वो लेके आए हैं आप लोगों के लिए इस वीडियो में तो ठीक है दोस्तों शुरू करते हैं विल्कुल कोशन नंबर एक से हम शुरू करेंगे यह देखिए भाग एक है बाल विकास और सिक्षेशास्तर चाइल्ड डेवलक्मेंट एंड पेडागोगी तो शुरू करते हैं आज का अपना विडियो सीटेट सप्टमबर 2017 पेपर नंबर वन पी आर्टी प्रसन नंबर एक विध्यार्थियों के संप्रेया दात्मक विकास को प्रोथसाहन देने के लिए निमली कितमे से कौन से विधी सबसे प्रभावी है चार विधियां हैं विध्यार्थियों को बहुत से प्रभावी ढंग से सीखेंगे चार ओप्षन आपको दे दिये गए हैं जहां मूल रूप से पढ़ने लिखने और गनित की संग्यात्मक कुशलताओं पर ही ध्यान का केंदर होता है और बल दिया जाता है जहां सिक्षक सारे अधी गमों में आगे होता है और विध्यार्थ है और सपस्ट आदेश देता है कि क्या किया जाना चाहिए तो दोस्तों इसका उतर है तीसरा जहां उनकी संवेगा अत्मकाव शक्ताओं की पूरती होती है और वे अनुभाव करते हैं कि वे महतपूर्ण है परसन नमबर तीन एक बच्चा खिड़की के सामने से एक कव्व सुरितियां पहले से बंडारित होती हैं बच्चे में पक्षी का प्रत्यविक्सित हो चुका है बच्चे ने अपने अनुभाव बताने के लिए भाशा के कुछ उपकर्णों का विखास कर लिया है तो दोस्तों इसका उत्तर है ए बी और सी तीनों सही है ये अगर हम बात कर तो बच्चे की सुरितिया पहले से बंडारित होती है, बच्चे में पक्षिका प्रतेविक्सित हो चुका है, बच्चे ने अपने अनुभाव बताने के लिए भाशा के कुछ उपड़नों का विखास कर लिया है, प्रसन नमबर 4, कोई शिक्षिका अपने विध्यारतियों को क्या कहें कि उन्हें भीतरी परेडा के साथ कारिये करने के लिए प्रौट्साहित कर सकें, तो ऑफ्षिन है काम जल्दी पूरा करो तो तुम्हें एक टाफी मिलेगी, इसे करने के कोशिश करो, तुम सीख जाओगे, तो इसका उतर दूसरा है है, दोस्तों इसे क्रने के कर सकती है चार option है व्यक्तिकत लक्षन इर्धार्ट करके और उन में निपुंता पाने में उन्हें मदद देकर दूसरा है साफ दिखाई पढ़ने वाली नाम देकर जैसे टोफी तीसरा है उनमें चिंता ओल्डर पैदा करके चोथा है प्रतियों की तात्मग प्रिक्षन से त धारतियों को प्रेरित करना होगा option है दंडात्म को प्रियोग करके जिससे वे शिक्षक का समान करें दूसरा है ऐसे काम करने के लिए जिससे प्रिक्षा के अंत में भी अच्छे अंग पान सके तीसरा सीखने के लिए जिससे वे जिग्यासू बने और सीखने के लिए ही के लिए ही सीखना पसंद करें प्रसंद नंबर साथ निमलिकित में से कौन सवधार प्रभावशाली विद्याले की प्रथा का है तो चार ओप्षन है आपके सामने व्यक्तिक्षाप्षेक अधिगम प्रतियोगिदात्मक अक्षा निरंतर तुलात्मक मुल्यांकन और चाररिक दंड चार ओप्षन है चारों में से जो पहला है व्यक्तिक्षाप्ष अधिगम बिल्कुल सही है प्रसंद नंबर आठ विकास का शिर्पधा मुक दिशा सिध्धान्त व्याख्या करता है कि विकास इस प्रकार आगे बढ़ता है सिर से पैर की और ग्रामिन से शेहरी चेत् स्ट्द में से कौन सा है व्याष का वस्ता प्रारंबिक बच्पन का समय है जयनपूर्वा का समय है मत्य है बच्पन का समये तो दोस्तों इसका उत्र है प्रारंणिक बच्पन का समय प्रससंद नंबर प्रदशन करती हैं, उसके माता-पिता दोनों ही खेलाडी हैं, उसे नित्य प्रसिक्षन प्राप्त करने बेजते हैं और सब्ताहंत में उसे प्रसिक्षन देते हैं, भहुत संभव है कि उसके संदाए निमलिकित दोनों के बीच परस पर परतिक्रिया का प्रिया नाम होंगी, स्वास्थे और परसिक्षन, अनुसासन और पोस्टिक्था, अनुवान्चिक्था और प्रियावन, विर्धी और विकास्त, दोस्तो इसका उत्र है, तीजरा अनुवान्चिक्था और प्रियावन, प्रसा नम्बर 11, निमलिकित में कौन से समाजी कर्ण के गोन वाहक हो सकते ह रसे नम्बर 12 लए वायस को पी के अनुसार संग्यानातमक विकास का मूलकार्ण है, मांसिक प्रारूपों का समायुजन, उधिपक अनुक्रिया, युगमन, संतूलन, सामाजिक अनुन्यक्रिया तो चार ओप्षन है, चारों में से जोता है वो बिल्कुल सही है, सामाजिक अनुन किरिया पसंट नमबर 13 किसी बच्चे का दिया गया विशिस्ट उत्र कोहलवर के नैतिक तर्क के सोपानों की विशेवस्तू के किस सोपान के अंतरगत आएगा यदि आप इमानदार हैं तो आपके माता-पिता आप पर गर्व करेंगे इसलिए आपको पहना चाहिए ओप्शन है अच्छा लड़की अच्छा लड़का अनुकूलन कानुन और रिवस्था अनुकूलन डंड आग्याकारिता अनुकूलन सामाजिक संकूचन अनुकूलन तो दोस्तो इसका उत्तर है अच्छा लड़की अच्छा लड़का अनुकूलन परसन नु परियावने के सक्रिय कोजबिन Z duosten के व्यवहर का अब लोकन तो दोस्तो सिक out रही आ त्रीश्र द्वारा परियावने के सक्रिय है कोजबिन परसाल 12 इस बाई worry की अनूसार प्रारूप निर्मानब वर्तमान योजनाओं योजनाओं के अनुरूप बनाने समाय किकरन और संसोधन के रूप में, समायो जन और अणुपूलन के रूप में, तो दोस्तो इसका उतर है। किसी प्रग्यति-सिल कक्षया में व्यवस्था, कि व्यवस्था में सिकषक एक ऐसे वातावन को पलब्द गरा कर अधी गम को सुक्षम बनाता है। समावेशन को अतुटसाइद करता है आवरिती को बढ़ावा देता है खोज को प्रोचाहन देता है नियामक है तो दोस्तों इसका उतरह तीसरा खोज को प्रोचाहन देता है प्रसन नमबर 17 भावर्डगा गाड़नर का बहु बुद्धी सिधान सुजाता है कि शिक्षक को चाहिए कि विशेवस्तू को व्यकल्पिक विधियों से पढ़ानी के लिए बुद्धी जीवियों को एक रूपरेका की तरह ग्रेंड करें दूसरा है शम्ता भाग्या है और एक अवधि के वितर नहीं बदलती दूसरा है हर बच्चे को परतेक विशे आठ भिन तरीकों से पढ़ाया जाना चाहिए ताकि सभी बुद्धियों विक्सित हों चोता है बुद्धी को केवल बुधिलब्दी आईक्यू परिक्षा से ही निर्धारिते किया जा सकता है तो दोस्तों इसका उतर है पहला शिक्ष करते हुए अपने आप से बात करती है लड़की द्वारा परतशित व्यवहार के संदर में नियुलिकत में से कौन सा कथन सही है पहला जान प्याजे इसकी व्याक्या सामाजिक अनुनकिया के रूप में करेगा और लेव बाइसको की इसे खोज भी मानेगा प्रसंद नम्ब और दो जान प्याजे और लेव बाइसकी इसकी व्याक्या बच्चे के द्वारा अपनी मा के अनुकर्ण के रूप में करेंगे तीसरा जीन प्याजे और लेव वाइसको की इसकी व्याक्या बच्चे के विचारों को एकेंदरित प्रकरती के रूप में करेंगे चोथा है ज उत्तर है जोपता विल्कुल लास्ट वाला है विल्कुल सही प्रसंद नंबर 19 लिंग क्या है सही ज़िद्धान विश्वास रखने वाले शिक्षक के नाते आप अपने बच्चों के आकलन के लिए निमलीखित में से किस विधी को वरियता देंगे टत्थ पर आधारित परत्याश्मर्ण के प्रसन वस्तुप्रक भुविकल्पी परसन के प्रकार के प्रसन सहयोगी प्रोजेक्ट मानें क्रिट प्रिक्षण, तो दोस्तों इसका उत्तर हैं सहयोगी प्रोजेक्ट, प्रसन नमबर 21, अपनी कख्षा की है, व्यक्तिक भिंताओ उसे निपटने के लिए शिक्षक को चाहिए कि बच्चों से बात्चीत करें और उनके द्रिस्टिकों को महतोर दे, विध्यारतियों के लिए कटोर नियमों को लगो करें, शिक्षन और आकलन के समान और मानग तरीके हो, बच्चों को उनके अंक के आधार पर अलग कर उनको नामित करे तो दोस्तो इसका उत्र है पहला बच्चियों से बात्सित करे और उनके दिस्टिकों को महतोर दे प्रसन नमबर 22 आकलन उद्देश्य पूर्ण होता है यति वह केवल एक बार वर्ष के अंत में हो दूसरा है विध्यारतियों की उपलब्दियों में अंतर करने के लिए तुलना अतमक मुल्यांकन किये जाए इससे विध्यारतियों में भै और तनाव का संचार हो इससे विध्यारतियों और शिक्षकों की प्रती प्रुस्टी प्राप्त हो मिलब फीडबेक प्राप्त हो तो दोस्तो इसका उतर चोथा ही है इससे विध्यारतियों और शि इसका option है दूसरा सही प्रसन नमबर 24 अनुसंधान सुझाते हैं कि एक विविद कक्षया में अपने विध्यारतियों से सिक्षिका की उपेक्षय विध्यारतियों के अधिगम के साथ संबंदित नहीं मानी जानी चाहिए पर परभाव नहीं छोड़ती पर महतपुन परभाव चोड़ती है प्रसन नमबर 25 विशेस आवशक्ता वाले बच्चों को शामिल करना विध्याले पर भार बड़ा देगा शिक्षन के परतिद्रिस्टिकोन विशेवस्तू और धार्ना प्रिवर्तन की उपेक्षय रखता है यह काल्पनिक लक्षय है जिसमें अक्षंता नय हो उन बच्चों के लिए हानी कारक है दोस्तो चार ओक्षन है इसमें से दो दूसरा ओक्षन है वो सही है शिक्षन के परतिद्रिस्टिकोन विशेवस्तू और धार्ना प्रिवर्तन की उपेक्षय अपेक्षय रखता है प्रसन नमबर 26 विवित परकार की सामाजिक आर्थिक और सांस्कृतिक प्रिस्ट भूमी के बच्चे से युक्त कख्षय सभी विध्यारतियों के अधिगम अनुभाओं को बढ़ाती है यह कथन है चार ओक्षन है एक बार परसे आपके सामनी सही क्योंकि इससे कख्षय अधिक श्रेणेबत दिखाई देती है दूसरा गलत क्यो कि यह बच्चे के लिए दुविधा उत्पन कर सकता है और वे स्वयम को अलग तलग महसुस कर सकते हैं चोथा सही क्योंकि बच्चे अपने साथियों से अनेक कोशल सीखते हैं तो दोस्तों इसका उतर है चोथा सही क्योंकि बच्चे अपने साथियों से अनेक कोशल सीखते नम्मर 27 सुननी में ऐस मर्थ बच्चा नियमत विद्याले में बहुत अच्छा कर सकता है यदि उसे उप्युक्त सुविधा और साधन अपलब्द कराए जाएं दूसरा है नियमत विद्याले में अपने सहपार्थियों के समान कभी परतशन नहीं कर सकेगा तीसरा है स्रोन ऐ व्यवसाइक शिक्षा दी जानी चाहिए तो दोस्तो इसका उत्तर है पहला नियमत विद्याले में बहुत अच्छा कर सकता है यदि उसे उप्युक्त सुविधा और साधन अपलब्द कराएं जाएं प्रसन नम्बर 28 निमलिखित में से कौन से विशेस्ता परति भावान श जाता है तो दोस्तो इसका उत्तर है जो था यदि कक्षा के गतिविधियां अधिक चनोती पुर्ण नहीं होती है तो वह कम प्रेरित अनुभाव करता है और उप जाता है प्रसन नम्बर 29 एक शिक्षी का अपनी प्रात्मी कक्षा में प्रभावी अधिगम को बढ़ा सकती है तो उप्षन है अपने शिक्षारतियों में प्रतियों गिता को प्रुशान दे के विशेवस्तु को विध्यारतियों के जीवन के साथ संभंदित करके अधीगम में चोटे-चोटे उपलबदियों के लिए प्रसकार दे कर ड्रिल और अभ्यास के दौओरा तो दोस्तों इसका उत्टर है दूसरा विश्यवस्तु पूर वुध्यारतियों के जीयों के साथ समभतित करके, प्रस्ट नमबर 30, बच्चों के बारेम निम्लिखित कत्रों में से कोग सा सही है, बच्चे जानकारी के निसकरिये प्राप्ट करता है, बच्चे समस्या समाधान करता है, अगला भाग जोगी है भाग नमबर दो गनित पार्ट टू मैतमेटिक्स प्रसन नमबर 31 कक्षा दो की एक सिक्षिका ने अपने विध्यारतियों को चार इकाई और तीन दहाई लिखने के लिए कहा कुछ विध्यारतियों ने 34 के स्थान पर 43 लिखा एक सिक्षिका के रूप म आप विध्यारतियों के इस संकल्पना को कैसे समझेंगी स्थम्भ विधी में अभ्यास करने के लिए बहुत सारे प्रसंदेंगी दूसरा है विध्यारतियों को गिंतारा पर परदशित करने के लिए कहेंगी और फिर लिखने के लिए कहेंगी तीसरा है उन्हें पताएंग जिससे कोई ब्रहम उत्मन नया हो, तो इस तो इसका उत्र है, दूसरा विध्यारतियें को गिंतारा पर प्रदशित करने के लिए कहेंगी, और फिर लिखने के लिए कहेंगी, प्रस नम्बर 32, गनित में पर्तिचित्रन के लिए निमलिखित कफनों में से कौन सा सत्य नहीं है चार कथन है आपके सामने आपको देखना है कौन सा इसमें सकते नहीं है परतिचितरन अनुपादिक विवेचन को प्रोथसाहिद करता है दूसरा है परतिचितरन गनित पाठे करम का भाग नहीं है तीसरा है पर्तिचित्रन का गनित के कई विशों से समाकलन किया जा सकता है चोथा है पर्तिचित्रन स्थानिक चिंतन को बढ़ाता है तो दोस्तो इसका उतर है दूसरा यह बिल्कुल भी सत्य नहीं है कि पर्तिचित्रन गनित पाठ्यकरम का भाग नहीं है प्रसल नमबर 33 आकरतियों के निमलिखित पहलू में से किसका प्राथमिक स्टर से कोई संबंद नहीं है कौन समविती चोपड़ परती रूप पैटरन तो दोस्तों इसका उत्तर है पहला कौन प्रसल नमबर 34 गनतिया खेल और पहलियां मदद करते हैं गनित के प्रतिसकारात्म का विव्यक्ति को विक्सित करने में गनित और प्रतिदिन के विचारों में संबंद स्थापित करने में गनित को आनंदायक बनाने में समस्या समाधान के कोशल को प्रोटसाहित करने में इन में से आपको देना है सही विकल्प है इन चार में से कौन कौन से सही है हमें देखना है यह है तो दोस्तों A, B, C, D ये चारों बिलकुल सही है तो इसका आंसर है पहला प्रसन नमबर 35 एक दिये गए हुए आयत को समानांतर त्रिभुज का चेत्रफल समान है प्रंतुकुक जिने के लिए किस प्रकार साहता कर सकता है कि दोनों का चेत्रफल समान है पहला है पैमाने के प्रियोग से दूसरा है जियो बोल्ड के प्रियोग से तीसरा है आले ग्राफ के प्रियोग से और चोथा है कागच मोडने के प्रियोग से तो दोस्तों इसका उत्तर है तीसरा आ मिलिखित में से कौन सा नहीं है पहला गणित को बच्चों के जिल्द की कैनुभ Además बाता बनाना दूसरा समाधान और समस्या प्रस्तृत करने की कोशल को प्रोच आइप करना तीसरा है तर्क तो तीन में पांच के स्थानिय मान तथा बतिस जार एक एक्तर में साथ के अंकित मान का अंतर है तो दोस्तों कितना अंतर है तो यह है अंतर है चारसो त्रियाण में प्रसन नमबर अड़तिस यदि तो प्रसन नमबर अड़तिस यदि प्रसन नमबर अड़तिस यदि अजाता है तब भागफल है तो क्या भागफल बचता है तो यह इसका उतल है 8 प्रसन 40 यदि 603 गुणा 28 ब्राबर 63 गुणा 4 गुणा खाल स्थान तब रिक्तश थान की संख्या है तो रिक्तस्थान की संख्या है तो दोस्तो इसका आंसर चोप था 120, एक संख्या 100 के आधे से छोटी है और 4 दहाई तथा 5 दहाई के वीच में है, इसके एकाई का अंक दहाई के अंक से एक कम है, यदि संख्या में अंकों का योग साथ है, तो अंकों का गुणनफल क्या होगा, तो अंकों का गुणनफल होग हैं जो खिलाडी नहीं है उन्हों लड़कों की संख्या है तो उन्हों लड़कों की संख्या है तीस प्रसन नमबर 44 हरीश ने एक स्कूटर 1553 में करीदा उसने आठ जार चैतर का लगे तो भुक्तान किया था ता सेश रखन को 37 वराबर किस्तों में देने पर राजी हुआ प्रते किस्त की क्या राशी होगी है तो प्रते किस्त की राशी होगी 1121 रुपे है प्रसन नमबर 45 एक रेलगाडी है दराबाद से चुकरवार को समय 13 पंदरा पर चली है और अगले दिन सुबह साड़े साथ वजे पहुंची है तो इसका उत्र हो जाएगा 18 गंटे 15 मिनट प्रसन नमबर 45 पंदरा दिनों में मिन्टों की संख्या ब्राबर है निमन में से किसके सेकेंडों की संख्या के तो दोस्तों इसका उत्र है 6 गंटे संत्रे के 15 लि साथ 750 मिले लीटर जूस प्रियों मिलायाँ जाता है और शेष को बोतलों में बैरा जाता है वहां पर तेख बोतल में 200 मिले लिटर जूस आता है बोतलों के संख्या क्या है तो दोस्तों सारह वह Mitte करनेť कर लेजिए 1520 सी अभाग कर दीए तो आपके पास बहुत लोगी संख्या जाएंगे जो भी होगी 89 प्रसन नंबर 48 फलों के मुल्य परती केज़ी नीचे दिये गए हैं खरबुज्जा 18 रुपए चैरी 32 रुपए अंगूर 120 रुपए 60 पैसे 78 रुपए 40 पैसे रेश्मा ने 64 किलो खरबुज्जा एक किलो 200 रुपए वापिस मिले तो दुकांदार ने उसको कितने रुपए वापिस दिये तो दोस्तों दुकांदार ने उसको 163 रुपए वापिस दिये प्रसन नमबर 49 साबुन की एक टिकिया का आकार 7 cm गुणा 5 cm गुणा 2.5 cm है दो पेटियों में जिनकी आंतरिक माब साबुन की इन टिकियों की अधिक्तम संख्या पैक की जा सकती है तो दोस्तों इसका उत्तर है 1280 प्रसन नमबर 50 किसी आयत की लंबाई उसकी चोड़ाई का तीन गुणा है उसकी चोड़ाई एक वर्ग की बुजा का आधा है जिसका प्रीमा पर बहतर सेंटीमेटर है तब तब आयत और वर्ग दोनों के प्रीमा परापर है प्रसन नमबर एक उनिमल खित में से कौन सा सही नहीं है किसी गणाव का आयतन जिसकी लंबाई 45 सेंटीमेटर चोड़ाई 15 सेंटीमेटर और रूच है 40 सेंटीमेटर है बरापर है उसके घंड के आयतन जिसकी बुजा 0.3 म थां है दूसरा है 10 का सताथ एक है 55 लीटर 55 55 लीटर बरापर है 55500 लीटर प्रसनल वा discussed की दोstesनल गुझा कर ने कि प्रकर्या को समझने के लिए निमलिकित में से कौन सी पुरो जानकारी आवशक है गुण की करेविनियम इन गुण गुण योग पर वितरन के रूप में गुण विभाजन के परति लोग के रूप में योग का करम विनियम गुण तो दोस्तो इसका उत्रह दोसरा गुण पन गनित से भैवित होने और उसमें एसफल होने के लिए निमलिखित में से किसे एकार्ण नहीं माना जा सकता परतिकात्मक संकियत गनित की संवलत्ना लेकिंग भेद कक्षिया कक्ष के अनुभाव तो दोस्तो इसका उतर है तीसरा लेंगिंग भेद प्रसन नंबर चोवन द ग्राफ पेपर गिंतारा जियो बोल्ड तो दोस्तो इसका उतर है दूसरा ग्राफ पेपर प्रसन नंबर पिचपन कक्षया चार की अधिकतर सिक्षार्थी सोचते हैं कि वे दो संख्याओं के गुणन से प्राप्त संख्या सदेव दोनों संख्याओं से बढ़ी होती है संख्याओं के गुणन को प्रदशित करके चोता है एक पूर्ण संख्या और एक भिन के गुणन की कलन विद्धी को संख्या रेका पर प्रदशित करके तो दोस्तो इसका उतर है तीसरा ग्रीड पेपर पर दो दश्मलों संख्याओं के गुणन को प्रदशित करके प्रसन प्रात्मिक स्थर पर सिक्षार्थियों को माप का संधर पढ़ाने के लिए निमलिखित में से कौन सा कथन सकते हैं तो दोस्तो प्रमानिक मापों का उपयोग है प्रमानिक मापों के बाद करना चाहिए तो इसका उत्तर है तो आपके सामने चार ओप्षिन हैं जो सही ओप्षिन हो तीसरा चेत्रय ब्रमन सरवेक्षन और प्रियोजना प्रसन अठाउन गणित के कक्षा कक्ष में द्रिश्टी भाधितों के लिए निमलिखित में से किसका प्रियोग सिक्षा के साधनों के रूप में किया जा सकता है तो इसका उत्तर है टेलर का गिंतारा, कंप्रिटर और या जियोबोर्ड प्रसन नमबर 69 संख्याओं के संधर में प्रात्म कक्षा के बच्चे अर्थार वे बच्चे जिनका आई वर्ग आठ नो वर्च है निमलिखित में से किस समुच्चे में परवीन होते हैं तो दोस्तों इसका उत्तर है पंक्तिबद्दा, वर्गिकन और प्रतिवर्यता प्रसन नमबर 60 कक्षा एक के एक सिक्षक ने एक विध्यारती को सभी वस्तों के गणना करने के लिए कहा जिसमें पैन, रबड और शापनर का संग रह था विध्यारती ने सभी वस्तों को एक रेखा में रखा और गणना शुरू की उसने दस वस्तों के स्थान पर कहा कि 2, 5, 5 रगड़ और 3 शापनर है उनके विचार से विध्यार्थी को गणना कि किस सिधान्थ किन सिधान्तों पर कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है तो दोस्तो इसका उत्र है एमूर्तन और एसंगत करम सिधान्थ अब आ गया है अपना भाग नमबर 3, Environmental Studies, Part 3, प्रियावण अध्यन तो शुरू करते हैं दोस्तों प्रियावण अध्यन के Question और Answer प्रसन नमबर 61, प्रियावण अध्यन के पाठेकरम, जिसे 6 उपविश्यों के चदुकृत निर्मित किया गया है में पोधь और पश्यों को जान भुजकर, परिवार और मित्र उपविश्या के अंतरगत सम्मलित किया गया है इसके लिए निमलिक्षत में से एक कारण को छोड़कर से सभी कारण हो सकते हैं वह है एक कारण कौन साह है सामाजिक और सान्सकृतिक संधर में पोधों और पशों का स्थाने धारित हैं करने में विध्यारतियों के सायता करना बिलकुल सही है दूसरा है एक बात को उभारना कि किस परकार मनुश्य एक दूसरे से घनिस्ट संबंदों का साजा करता ही यह भी ठीक है तीसरा इस बात को उभारना कि किस परकार कुछ समुधाय कि जीवन और आजिवकाय विशे से पशों और पोधों से घनिस टूप से जुड़े हैं विल्कुल सही है चोथा है विधारतियों को विज्ञान के दिरिस्टीकों से पोधे और पशों को समझने में सक्षम बनाना तो दोस्तों इसका उत्तर है चोथा नूबर 4 परसन नूबर 62 प्रियावन अध्यन की सिक्षण अधीगम में सरवेक्षन का उदेश्या है समुदाय के साथ अन्योंक्रिया का अवसर परदान करना बच्चों को विभिन लोगों के परतिसमवेदंशील बनाना तीसरा है सूचना का उपर टेक्स प्राप्त करने का अवसर परदान करना चोथा है आकलन की एक अवसर के रूप में इसका उपयोग करना तो दोस्तों पहला, दूसरा, तीसरा और चोथा बिलकुल ये चारों बिलकुल सही हैं, पहला है इसका उत्तर नमबर एक प्रसल नमबर अगला है 63-65 इनके लिए निमलिखित अउतरण पर आधारित हैं शिक्षक दुवारा प्रदेशित एक कटोरे में पानी उबालने और उसका वाश्पिकर्ण हो जाने के प्रियोग को देखने के बाद साथ से आठ वर्श के बच्चों दुवारा दिये गए उत्तर इस परकार हैं पानी गुम हो गया, कटोरे ने पानी सोक लिया, आग ने पानी पी लिया, भगवान ने पानी पी लिया प्रसन नमबर है इसके हिसाब से ये उत्तर बच्चों और उनके विचारों के बारे में क्या बताते हैं बच्चों के उत्तर उत्तर संगत नहीं है बच्चों के सोच गल्थ है बच्चे अच्छावलों को नहीं कर पाते वश्पिकर्ण के बारे में बच्चों के विकल्पी विचार हैं बिल्कुल सही है ये चोथा प्रसन नमबर 64 शिक्षक को इन उत्रों का सामना किस परकार करना जाएं जल चकर का एक माने चार्ट परदशित करें वाश्पिकर्ण के प्रिभाशा दे और बच्चों को उसे याद रखने के लिए कहें उनके विचारों तक पुन है पहुचने के लिए एक चर्चा प्रारंब करें बच्चों को बता दे कि वे गल्द है तो दोस्तों इसका उत्रह तीसरा उनके विचारों तक पुन है पहुचने के लिए एक चर् जल चक्र होता ही नहीं, दूसरा जल चक्र के करम के सोपानों के सूची बताईए, तीसरा जल चक्र का आरेक बनाईए और उसे नामित कीजिए, चोथा है, जल चक्र के पांच लाब लिखिए तो दोस्तों, इसका उत्तर है, पहला क्या होता है, यदि जल चक्र होता ही नहीं, प्रसन नूम्बर 66, निमसिक तमेसे कौँ में से राज्य जम्मू ॔र कश्मिर के पड sacrificet नाइनवाले सामान्य गरौंskे सही विवरन्य का मिलान कीजिये मनाली राजस्तान असॉर लद्ता तो आस इसा कहला करनाici मिलान्य मनलान करशिप़ाब में पत्थर या लकडी से बने डालू चतो वाले घर होते हैं विलकुल और राजस्थान में होते हैं पत्थर से बने घर जिनके फर्स और चते लकडी से बनी होती हैं ये हैं मिट्टी के घर जिनके चते कटिली जाडियों से चाही होती हैं आसाम में बनाए जाते हैं बास के ख तो इसका उत्तर है दूसरा बिल्कुल सही प्रसन नमबर 68 पश्यों के लिए तवचा किया विविद पैटरन उनकी शारिक शक्ति को इंगित करते हैं प्रावर्तित परकाश के कारण होते हैं उनके तवचा पर बालों के कारण होते हैं उस जलवायू के कारण होते हैं जिसमें वे रहते हैं तो दोस्तो इसका उत्तर है तीसरा उनके त्वचा पर बालों के कारण होते हैं परसन नमबर 69 जो व्यक्ति जंगल में कम से कम 25 वर्सों से रह रहा है उसका उस जंगल भूमी पर और उसमें पैदा होने वाली वस्तो पर अधिकार है यह जनादेश किस के दुवारा दिया गया तो यह जनादेश दिया गया जल जंगल अधिकार अधिनियम 2007 परसन नमबर 17 निमली कि तुमें से मच्रों दुवारा फैलाने वाले रोगों का समुच्य कौन सा है तो दोस्तो इसका उतर है डेंगू, मलेरिया और चिकन गुनिया यह मच्रों के दुवारा ही फैलाए जाते हैं परसन नमबर 17 घटपर्णी पोधा भारत में नहीं पाया जाता मेंड कों, कीड़ मकोडों और चुहों को चालाकी से फजागर खा जाता है प्रसन नमबर 17 नीचे दिये गए खाते पदारतों के किस समुच्चे में लोहा तत्व परचूर मात्रा में होता है आवला पालक अलू, आवला आलू टमाटर बंद, गोबी बिंडे गुड, आवला पालक गुड तो दोस्तो इसका उतर है प्रसन नमबर 17 निमलिकित में से कौन सा पक्षी कैक्टस पोधे के काटों के बीच अपना गोशला बनाता है बया, कल्चडी, फाक्ता, शकर, खोरा तो दोस्तो इसका उतर है फाक्ता प्रसन नमबर 75 किसी पशू के विशय में नीचे दिये गए विवरण को पढ़िये और उस पशू को पहचानिये यह भालू जैसा दिखता है पर अंतु भालू नहीं है यह दिन में लगबग 17 गंटे वरिक्षों के साखाओं पर उल्टे लटक कर सोता है यह जिस वरिक्ष पर रहता है उसी के पत्या खाता है यह लगबग 40 वर्सों तक जीवित रहता है तो दोस्तों इसका उत्र है सलाथ प्रसन नमबर 76 नीचे दिये गए जिवों के समूह में से किस की द्रेस्टी स्रेस्ट होती है तथा वे मनुश्यों के तुलना में चार गुनी अधिक दूरी की वस्तूओं को देख सकते हैं उप्षन है साँ, अपरेशन कीट, छिपकली, चील, गुरूड, गिद, मदमखी, मच्चर, तितली, भाग, देंदवा, सांड तो दोस्तों इसका उत्तर है, दूसरा चील, गुरूड और गिद, प्रसन नमबर 77 नीचे दिये गए, खेती करने के विवरण को पढ़िए और इस ढंक की पहचान कीजिए एक फसल को काटने के पच्चात खेत को कुछ वर्चों के लिए खाली छोड़ दिया जाता है, इसमें कुछ भी नहीं उगाई जाता है। दोस्तो इसका उत्र है जूम खेते प्रसन नंबर अठेटर जब कोई सपेरा अपने वाद्देई अंतर बीन को बजाता है तो सांप उसकी धावनी पर अपने सिर को इधर उधर गुम आता है आपके विजार से सांप वाद्देई अंतर के परती अनुकुरियां कैसे कर रहा है दोस्तो इसका उत्र है उस वाद्देई अंतर द्वारा उपन कंपनों के परती अनुकुरियां करके परसन नंबर आएसी परिवार एक काई होता है जिसमें मा पिता और उनके दो बच्चे होते हैं यह कथन है, सही नहीं है क्योंकि परिवार कई प्रकार के होते हैं, तदा प्रिवार का केवल एक ही प्रकार में वर्गिगर्ण नहीं किया चा सकता है। प्रसल नंबर 80, मानुओं के पेट में अमाश्यरस की प्रकरती होती है और वहवे भोजन को पाचन में साहता करता है। प्रकुतियों का वर्गिगर्ण इस प्रकार किया। वर्गिगर्ण के बहुत से तरीकों का उप्योग करते हैं। तीसरा है वर्गिगर्ण का काम बहुत विशिस्ट और स्थरे कृत है। और इसका एक ही सही उत्तर होता है। तो दोस्तों इसका उत्तर है तीसरा बिलकुल सही है ये। प्रसल नंबर 80, प्रियावण अध्यन की अपनी कक्षा में समुहुं किरिया कलाब का निर्माण करते हुए आपने मिलिकित विचारों में से किसका ध्यान रखेंगे। बच्चों की रूचियों का ध्यान हो। लड़कों और लड़कियों को समान रूप से रूची कर लगे। इसमें मुलेवान सामगरी लगी हो। सभी धार्मिक और सांस्कृत प्रस्ट भूमी के बच्चों को रूची कर लगे। तो दोस्तों इसका उत्तर है बच्चों की र चलापों के संगलुन, शिक्षकों और विधैरतीयों के पक्ष में तर्ख प्रस्तुत करते हैं किवल एक कथन को छोड़ कर वह कथन कौन साह है तो हमें वो एक कथन बताना है बच्चे दूसरों बच्चें से बात और भहस करने से अधिक सीखते हैं दूसरा है समुह क्रिया कलापों की वज़े से बच्चे अंक उपलब्धी में अच्छा सुधार परदशित करते हैं तो दोस्तों इसका उत्तर है दूसरा प्रसन नमबर 84 समुह कारिये से प्रियावन अध्यन कर रहे बच्चों की सामाजिक व्यक्तिक विशेस्ताओं के आकलन के लिए निमलिकित में से कौन सा उपकंड सरवादिक उप्यक्त है प्रसन नमबर 85 नीचे पोधों के बारे में बच्चों के कुछें सहजानू भूत विचार दिये गई हैं उन में से कौन सा विचार वेग्यानिक द्रिश्टी से ठीक है तो कुछ सब्जियां फल होती है यह सही है प्रसन नमबर 86 कक्षाचार की एक शिक्षका ने अपने विध्यारतियों से कहा कुछ वयविरुद्ध लोगों से यह है पूछिए कि जब वे जवान थे तो क्या उन्होंने कुछ ऐसे पोधे देखे थे जो आजकल नहीं दिखाई पड़ते उप्यूक्त परसन के पूछे जाने पर निमलिखित में से किस कोशल के आकलन की संभावना नहीं है तो यह प्रयोग के आकलन की संभावना नहीं है प्रसन नमबर 87 एक शिक्षक परते एक बच्चे को अपने घरों की रद्धी सामागरी से कुछ उप्योगी वस्तू बनाने को कहता है शिक्षक का शक्षिक अभी प्रय नहीं है तो दोस्तों कक्षिया केस रेस्ट विद्यारतियों के बारे में नेर्ण करना परसन नमबर 88 सी निखित परसनों को पड़िये मैंने किरियागा क्लाक की योजना कितनी अच्छे बनाई दूसरा है मैंने योजना का अनुसरन कितना अच्छा किया राहिं दीषरह मेरी शक्तियां क्या आधि है मुझे सचमुच कठिन क्या लगा उपर दिये गए चार प्रकार के परसनों के उत्रों से होता है शिक्षक के द्वारा समगर आकलन बच्चों के सवभाव आकलन स्वें आकलन शिक्षक होगा स्वें आकलन बच्चों और शिक्षकों दोनों का स्वें आकलन तो दोस्तों इस के दिन परती दिन की बाशा से संबध होनी चाहिए बिलकुल सही है प्रसन नमबर 90 एक शिक शिक अपने विध्यार्थियों को विविन पहलों के चितर देता है और उन पशियों पर रंग भरने को कहता है जो हमारे गरों में नहीं रहते इस किरियाकलाब का उदेश्य इन में स क्या है सरजनात मुक्ता का विकास करना अवलोकन का विकास करना वर्किकर्ण कोशल का विकास करना डाटा संग्रह का विकास करना तो दोस्तों इसका उत्तर है दूसरा A, B और C तो दोस्तो ये 90 question हम आज आपके लेके आये थे seated September 2018 में जो level 1 का PRT का जो exam हुआ था paper 1 जिसको हम कहते हैं उससे जुड़े हुए तो दोस्तो खुल 150 question आते हैं इस paper में जिस में से हम 90 आपके लिए लेके आ गए हैं 60 question बाकी रहते हैं तो दोस्तो वीडियो हो रहा है काफी लंबा इसलिए आज हम इस वीडियो को यहें श्रोट करते हैं और हम इसको दे देंगे भाग नंबर 1 या part नंबर 1 की संग्या दे देंगे और अगला भाग नंबर 2 इससे जुड़ा हुआ भी बड़ा ही जल्द हम आपके लिए लेके आएंगे तो दोस्तो आज के लिए इतना ही अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक और शेयर करें और इसी प्रकार के अन्य वीडियो के लिए अगर आपको वीडियो चाहिए तो उसके लिए आप कर लिजी हमारे चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते वक्त एक बैल एक गंटी दिखाई देगी उसको भी प्रेस कर लिजी ताके नोटिफिकेशन ओन हो जाए आप कोई भी वीडियो जो यहां से अप्लोड हो उसको मिस न करें तो ठीक है दोस्तों आज और अभी के लिए इतना है फिर मिलते हैं किसे नई वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार